हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, Board Exam 2024 को टारगेट में रखते हुए हम निरंतर वीडियोज प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी तक में मैं यदि आपसे बात करूं तो Chemistry में Chapter-4 आपका कंप्लीट, फिजिक्स में चैप्टर आपका 5 रनिंग है, मतलब जल्दी वीडियो जाना शुरू हो जाएगा चैप्टर 5 का। और बच्चों यदि बायोलॉजी की बात करूं तो ये भी आपका Chapter-4 ही चल रहा है, मैथ में चैप्टर 5 चल रहा है। ये चीज़ें मैं आपको लगातार प्रोवाइड कर रहा हूं और धीरे-धीरे करके ऐसे ही क्लासेस आती रहेंगी। आज हम बच्चों Chapter-4 में, ये आपका Chapter-4 है जिसमें हम महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे कि कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। संभवतः यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बड़े ही डीप में पूछे जाते हैं, लेकिन आप लोग अभी जितना मैं कराऊंगा उतना यदि कर लेंगे तो बहुत है, हेल्पफुल होगा। कम से कम 30 तो कराऊंगा ही कराऊंगा। पहला क्वेश्चन है बच्चों, संक्रमण तत्वों का समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो एन माइनस वन डी में आपका 1 से 10 इलेक्ट्रॉन हो सकता है और एन एस में 1 से 2 इलेक्ट्रॉन होता है। कभी-कभी आपको 1 नहीं मिलेगा, लेकिन आपका 1 से 2 होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसे ही बच्चों आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि भाई ये आपके d ब्लॉक के लिए था, f ब्लॉक के लिए क्या होता है? तो एन माइनस टू आपका f में 1 से 14 तत्व होते हैं, 1 से 14। फिर एन माइनस वन d में, d में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, d में एक ही इलेक्ट्रॉन होगा या तो 0 होगा, अधिकतम एक इलेक्ट्रॉन होगा या तो 0 होगा, इससे अधिक तो हो ही नहीं सकता बच्चों, ये चीज हमेशा याद रखना। और एन एस, एस में 2 इलेक्ट्रॉन हमेशा रहता है, ये आपका किसका है, f का। या कि मान लीजिए जी, जी में, d में जो है 0 से 1 ऐसा भी देखने को मिल सकता है, 0 होगा या तो 1 होगा बच्चों, ठीक है। 0 से 1, 0 से 1, 0 से 1, ये आपका 0 से 1 है, 1 से 14 और एन एस में 2। तो यहाँ से 2 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन गए। हो सकता है आगे प्रश्न लिखा हो, नहीं लिखा होगा तो भी कोई बात नहीं है, यहाँ पर आप समझना जरूरी है तो आप समझ लीजिए। लेंथेनाइड संकुचन का क्या कारण है, किस कारण से लेंथेनाइड संकुचन होता है? तो जो आपका परिरक्षण प्रभाव नगण्य हो जाता है, ठीक है, परिरक्षण प्रभाव नगण्य हो जाता है, मतलब एन माइनस टू में आपका इलेक्ट्रॉन जो भरता है तो अंदर के लिए कम इसका आकर्षण हो जाता है, इसलिए बाहर के इलेक्ट्रॉन का आकर्षण हो जाता है। इसका प्रभाव कम होने से, अंदर वाले के इलेक्ट्रॉन का प्रभाव कम होने से बाहर वाले के इलेक्ट्रॉन प्रभावित हो जाता है और अपनी ओर आकर्षित करता है ये नाभिक की ओर, तो थोड़ा सा आकार में कमी हो जाता है, ठीक है। अगला बच्चों आपका मोहर लवण का सूत्र क्या है? मोहर लवण का सूत्र F E S O four N H four का whole twice into S O four into six H two O, ठीक है। ये आपका मोहर लवण, ये चैप्टर आपके अगले चैप्टर में भी ये मिलेगा, ठीक। क्रोमियम का बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है बच्चों, आपको बताना है। क्रोमियम और कॉपर दोनों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास थोड़ा सा आउफबाउ के नियम का बाद है, इसलिए आप लोगों को जानना जरूरी है। क्रोमियम का होता है परमाणु क्रमांक 24 बच्चों, ठीक है, क्रोमियम का परमाणु क्रमांक 24, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है one S two Two S two, two P six, three S two, three P six, फिर आपका बच्चों थ्री d और यहाँ पर फोर एस टू, टू ना होकर वन हो जाता है, यहाँ पे फाइव हो जाता है। ये आपका क्रोमियम है। और कॉपर में इसी के आगे थ्री d टेन हो जाता है और ये फोर एस वन हो जाता है। ये ठीक है, ये आपका बच्चों क्रोमियम का हो गया और ये कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three D five four S one, three D ten four S one. ठीक, ऐसा आपको यदि मैं आबाहु के नियम के अतिरिक्त बताऊं तो ऐसा होना चाहिए, थ्री d फोर होना चाहिए, फोर एस टू होना चाहिए, यहाँ पे थ्री d नाइन होना चाहिए, फोर एस टू होना चाहिए। लेकिन बच्चों ये अधिक स्थायी नहीं है। स्थायित्व को ग्रहण करने के लिए एस का एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाता है तो थ्री d फाइव हो जाता है, फोर एस टू हो जाता है। ठीक है, चीजें क्लियर है। आगे चलते हैं बच्चों, F E two positive ion में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? F E two positive ion, F E two positive का मतलब क्या हो गया? एफ ई मतलब छब्बीस, टू पॉजिटिव यदि निकला तो आपका एफ ई में बचा चौबीस। ठीक है, क्या बचा? चौबीस। ठीक है, तो कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है? तो यहाँ पर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालोगे तो बाह्यतम कोश में यदि चार बचा है तो बीस तक देखो बच्चों, one S two, two S two, two P six, फिर three S two, three P six, फिर थ्री d आपका फोर एस टू, आपका दो यहाँ पर देखो दो दो चार छः दस, दस दो बारह, बारह छः अठारह, अठारह हो गया, अठारह दो बीस, बीस चार चौबीस, ये d में जो है युग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या हो जाती है। ठीक है, ये हो गया तो चार हो गया। इसी प्रकार यदि एक इलेक्ट्रॉन और दे देगा, किसी को एक इलेक्ट्रॉन और दे दिया तो फिर इसमें युग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कुछ और हो जाएगी। ठीक है, इतना क्लियर है। आगे देखिए, के एम एन ओ फोर का ऑक्सीकरण संख्या कितना आता है? प्लस सेवन होता है। ये ऑक्सीकरण संख्या किसी से निकालते बन रहा है? नहीं बन रहा तो भैया बनना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पर आपको निकाल कर दिखा देता हूं बच्चों, के का होता है एक, एम एन का में एक्स निकालना है, ऑक्सीजन का होता है माइनस दो और चार ऑक्सीजन बराबर जीरो हो जाएगा। तो एक धन एक्स माइनस आठ बराबर जीरो, तो एक्स माइनस सात बराबर जीरो, तो एक्स बराबर आपका सात आ गया। ठीक है, ये इसका ऑक्सीकरण संख्या हो गया। संक्रमण तत्वों में रंगीन होने का क्या कारण है? डी डी संक्रमण। ठीक है, d कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मुख्य रूप से और डी डी संक्रमण। डी डी संक्रमण का क्या होता है मतलब कि d कक्षक के इलेक्ट्रॉन ही दूसरे d कक्षक में जाते हैं, जिससे ऊर्जा को अवशोषित करते हैं, तो कुछ रंग को अवशोषित कर लिए और कुछ को बाहर कर दिए, वो हमें रंगीन दिखाई देने लगता है। सिक्का धातु किसे कहा जाता है बताओ? आयरन, कोबाल्ट और निकिल। आयरन, कोबाल्ट और निकिल ये सिक्का धातु कहलाते हैं। f block के तत्वों को क्या कहा जाता है बच्चों? आंतर संक्रमण तत्व। संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? d ब्लॉक के तत्वों को। देखिए इसलिए तो मैं बोलता हूं ये आंतर है ना, अंतर नहीं, आंतर संक्रमण तत्व। तो एक के साथ दूसरा क्वेश्चन ऑलरेडी तैयार हो जाता है।
तो ये आप लोग बताओ कि भाई f ब्लॉक के तत्व क्या बोलते हैं? आंतर संक्रमण तत्व। तो d ब्लॉक के तत्वों को किस नाम से जाना जाता है? तो संक्रमण तत्व के नाम से जाना जाता है। निम्नतर ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करने वाले संक्रमण धातु की प्रवृत्ति कैसी होती है बच्चों? क्षारीय प्रकृति की होती है। या फिर थ्री पॉजिटिव आयन में युग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिकतम कितनी संख्या होती है? पांच होती है। अधिकतम संख्या पर पूछा है, अधिकतम पांच होगी। लेंथेनम की कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी होती है? तो प्लस थ्री होती है। प्लस थ्री अधिक स्थायी होता है, बाकी प्लस टू प्लस फोर भी होता है, लेकिन अधिक स्थायी की बात की जा रही है तो प्लस थ्री होगी। इसके बाद अगला प्रश्न देखो, H G C L two तथा के आई का क्षारीय विलयन क्या कहलाता है? नेसलर अभिकर्मक कहलाता है, H G C L two, ठीक है। और के आई का क्षारीय विलयन क्या कहलाता है? नेसलर अभिकर्मक कहलाता है। d ब्लॉक के तत्वों में जेड एन परिवर्ती संयोजकता प्रदर्शित नहीं करता, क्यों? क्योंकि इसमें d कक्षक में पूर्ण इलेक्ट्रॉन भरे होते हैं। आपको जेड एन का परमाणु क्रमांक पता होगा ना बच्चों, जेड एन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तीस होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब निकालोगे तो लास्ट में थ्री डी टेन और फोर एस टू, जब इसमें पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन भरे हैं तो परिवर्तित संयोजकता प्रदर्शित नहीं करेगा। लूनर कास्टिक का सूत्र बताओ, A G N O three. Copper का सर्वाधिक महत्वपूर्ण ऑक्सीकरण अवस्था होता है प्लस टू। परमाणु क्रमांक वृद्धि से त्रिसंयोजी धनायनों के आकार में क्या परिवर्तन होता है? घटता है। लेंथेनाइड जिस संकुचन कहते हैं, त्रिसंयोजी धनायनों के आकार में कमी होता है। भाई परमाणु क्रमांक वृद्धि से इलेक्ट्रॉन की संख्या में वृद्धि होती है, नाभिक में आवेश बढ़ता है, प्रोटॉन की संख्या, आकर्षण बल बढ़ता है, आकार में कमी आएगी। संक्रमण तत्व और उनके यौगिक किस रूप में प्रयोग किए जाते हैं? तो उत्प्रेरक के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। ऐसे बच्चों आप लोगों का अंतर संक्रमण तत्व या अंतः संक्रमण तत्व आपका एन माइनस वन, ठीक है, और f में एक से चौदह इलेक्ट्रॉन और d में बच्चों आपका जीरो से एक इलेक्ट्रॉन होता है, दो इलेक्ट्रॉन कभी आप नहीं पाओगे। इसको थोड़ा आप लोग सुधार कर लेना, ठीक है। आपको बच्चों जीरो से दो इलेक्ट्रॉन और एस एन एस में आपका हमेशा दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे आपका एन में जीरो से जीरो से आपका एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, दो इलेक्ट्रॉन कभी आप पाओगे नहीं। f ब्लॉक के तत्वों की कितनी श्रेणी में बांटा गया है? तो f ब्लॉक के तत्वों को दो श्रेणी में बांटा गया है। d ब्लॉक के तत्वों को कितने श्रेणी में बांटा गया है? तो d ब्लॉक के तत्वों को बच्चों चार भागों में बांटा गया है, three D, four D, five D और सिक्स डी। अब इतना तो क्लियर हो गया। अभी और बहुत सारे इस चैप्टर के क्वेश्चन हैं, आप लोगों को लगता होगा इतने में कंप्लीट नहीं बच्चों, इतने में काम कहानी खत्म नहीं होती है। अब जैसे मैं बात करता हूं, आप लोग देखिएगा क्वेश्चन ही करता हूं, इतने में ही मैंने बोला था तीस, अभी तो बाईस हुआ है। इसके बाद मैं पहला क्वेश्चन करता हूं कि प्रथम आंतर संक्रमण श्रेणी को क्या कहा जाता है, बताओ। प्रथम आंतर संक्रमण श्रेणी, प्रथम आंतर संक्रमण श्रेणी, संक्रमण श्रेणी बताओ जरा, ये कौन सा श्रेणी कहलाता है बच्चों? तो लेंथेनाइड कहलाता है।
क्या कहलाता है? लेंथेनाइड कहलाता है, ठीक है। इसके बाद द्वितीय अंतर संक्रमण श्रेणी, यदि आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछ दे कि द्वितीय आंतर संक्रमण श्रेणी बताओ, तो आपका होता है एक्टिनाइड। क्या होता है बच्चों? एक्टिनाइड। दो क्वेश्चन यहां से आप तैयार करो। प्रथम आंतर संक्रमण श्रेणी आपका होता है लेंथेनाइड और द्वितीय आंतर संक्रमण श्रेणी आपका एक्टिनाइड कहलाता है। अब एक क्वेश्चन बढ़िया सा आपको देता हूं कि बताओ सी you one positive है और सी you to positive है, कौन रंगीन होगा कौन रंगहीन होगा? बताओ आप लोग, इनमें से आपको बताना है कौन रंगीन होगा और कौन रंगहीन होगा। रंगहीन जिसमें कलर ना हो, जैसे बच्चों मैं आपसे कह दूं थ्री डी आपका यहाँ पे टेन इलेक्ट्रॉन और फोर एस वन होता है। जब एक पॉजिटिव जाएगा मतलब एस का निकलेगा तो थ्री डी टेन बचेगा, ठीक है, और फोर एस जीरो बचेगा। जब दो जाएगा तो आपका थ्री, फोर एस में थ्री डी नाइन बचेगा और फोर एस वन बच, जीरो बचेगा, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन चले गए, एक एस का एक डी का। तो देखो कभी भी रंगीन की बात की जाए तो रंगीन वही होगा जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। देखो जरा, इसमें डी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, इसमें पूर्ण रूप से दस इलेक्ट्रॉन है। दस का मतलब कुछ इस प्रकार से समझो, पांच कक्षक होते हैं, सब में दो दो इलेक्ट्रॉन है तो ये युग्मित है, ठीक है, सब में दो दो, और इसमें एक में अयुग्मित होगा, तो जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे वही रंगीन आयन बनाएगा। तो ये बच्चों आपका रंगीन हो गया, रंगीन पूछेगा तो इसको लिखना है, और ए आपका रंगहीन हो गया, रंगहीन पूछेगा तो इसको लिखना है। यदि पूछा इनमें से कौन सा रंगहीन है तो ये रंगहीन है, यदि पूछा इसमें से कौन सा रंगीन है तो ये आपका रंगीन है। जिसमें अयुग्मित डी इलेक्ट्रॉन्स होंगे, अयुग्मित डी कक्षक होंगे, उसी का हम कह सकते हैं कि रंगीन आयन होगा। यदि जिसमें डी डी संक्रमण संभव नहीं है, जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है बच्चों, तो उस पे रंगीन आयन बनने का कोई चांस नहीं बनता है। इसके बाद एक क्वेश्चन और मैं आपको देता हूं, जिंक की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है? ऑक्सीडेशन नंबर कितना होता है? प्लस टू होता है, प्लस टू होता है। ऐसा क्यों होता है, इसका रीजन बताता हूं बच्चों। जिंक का यदि मैं कहूं तो थ्री डी टेन और फोर एस टू लास्ट में होता है, तो डी में आपका पूर्ण रूप से स्थायी रूप से पूर्ण इलेक्ट्रॉन भरे हैं, तो केवल एस के ही दो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, इसलिए प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर दर्शाता है, प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाता है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। अब बच्चों आपका एक अंक में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? जिनके अंतिम electron N minus N minus one D कक्षक में प्रवेश करते हैं, या ऐसे तत्व जिनके एन माइनस वन डी कक्षक आंशिक रूप से भरे होते हैं, उन्हें हम संक्रमण तत्व कहते हैं। अब आंतर संक्रमण तत्व किसे बोलेंगे? ऐसे ऐसे एलिमेंट्स या ऐसे तत्व जिनके अंतिम electron N minus two F उपकोष में प्रवेश करते हैं, या ऐसे तत्व जिनके एन माइनस टू एफ उपकोष अपूर्ण होते हैं, अर्थात आंशिक रूप से भरे होते हैं, उन्हें आंतर संक्रमण तत्व कहते हैं। ये चीजें बहुत जरूरी है।
बहुत जरूरी है बच्चों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस बार जो है ना आप लोगों का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेगा सत्य असत्य भी बनेगा, ध्यान रखिएगा। और जो लोग सोचते थे कि सत्य असत्य हमारा नहीं आएगा तो हम ऐसे ही राजा बन जाएंगे, तो फिर दिक्कत है, बहुत बड़ा लोचा में आप लोग फंसने वाले हो। जैसे क्वेश्चन बन जाता है लैंथेनाइड ऑक्सोआयन बनाता है, सत्य या असत्य, तो बच्चों लैंथेनाइड ऑक्सोआयन नहीं बनाता। क्वेश्चन बनेगा लैंथेनाइड ऑक्सोआयन बनाता है, तो लैंथेनाइड ऑक्सोआयन नहीं बनाता, सत्य है या सत्य में आपको चेक करना है। तो आपका क्या हो जाएगा बच्चों, ऑक्सोआयन नहीं, यदि याद है आपसे कि ऑक्सोआयन नहीं बनाता है, यदि क्वेश्चन आए बनाता है तो आप लिख दोगे असत्य, और नहीं बनाता है तो सत्य हो जाएगा, ठीक है। यदि आ जाएगा एक्टिनाइड ऑक्सोआयन बनाता है तो बिल्कुल सत्य है, ऑक्सोआयन बनाता है। ऐसे बच्चों बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए मैं मैक्सिमम कोशिश यही करता हूं कि आप लोग बेहतर से बेहतर तैयारी करो, डीप में जाओ, पूरे लेक्चर देखो। यदि आप ऐसी गलती करेंगे तो इस साल आपको फिर सोच लो कि भाई रोना ही है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, और ही ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक होगा, ऐप में भी ज्वाइन कर लें, ऐप को भी डाउनलोड कर लें, ठीक है बच्चों। और प्लीज़ हमारे इस वीडियो को शेयर कर दें, बस आप लोगों से एक ही उम्मीद रहता है भाई कि वॉच टाइम पूरा करो और बच्चों के साथ शेयर कर दो। थोड़ा बहुत पसंद आ ही जाए तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो यार, हमारा भी थोड़ा सा हौसला आपके बलबूते थोड़ा सा बन जाए। बस बच्चों आप लोगों से बस यही उम्मीद रहती है। जिसका नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर मैं आपको पर्सनल दे देता हूँ, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इस नंबर पर आप कंटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।